उत्तर प्रदेश में नई शिक्षक भर्ती को लेकर के लगातार सरकार पर दबाव बनाने की कोशिश अभ्यर्थियों के द्वारा की जा रही है और एक उम्मीद और एक आशा के तहत अभ्यर्थी लगातार प्रयास कर रहे हैं ताकि शिक्षा विभाग की तरफ से कुछ पॉजिटिव रिस्पांस देखने को मिले। इन सबको लेकर के शिक्षा विभाग और बेसिक शिक्षा मंत्री जी का क्या रुख है, ये जानना आपके लिए बेहद जरूरी है। साथ ही एक बहुत ही महत्वपूर्ण टॉपिक जो कि माननीय सुप्रीम कोर्ट में विचाराधीन है, उसके बारे में आपको जानना बेहद जरूरी है। अंत तक जुड़े रहिएगा। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है नीरज और आप देख रहे हैं career bit यूट्यूब चैनल। अगर आप इस चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो इसको सब्सक्राइब करते हुए बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें। दिनांक 8 सितंबर 2022 को उत्तर प्रदेश के माननीय बेसिक शिक्षा मंत्री जी एक सभा में थे, जहां पर उनको अभ्यर्थियों ने ज्ञापन देकर के उत्तर प्रदेश में नई प्राथमिक स्तर की शिक्षक भर्ती की मांग के संदर्भ में ज्ञापन सौंपा। उन्होंने माननीय बेसिक शिक्षा मंत्री जी को अवगत कराया कि वर्तमान में शिक्षक छात्र अनुपात के हिसाब से लाखों पद शिक्षकों के खाली हैं। पीएबी की रिपोर्ट में भी इस बात का खुलासा हुआ था, जिस पर माननीय बेसिक शिक्षा मंत्री जी ने कुछ भी कहने से इनकार कर दिया है। स्क्रीन पर आप इसके संबंध में आर्टिकल देख पा रहे होंगे। शिक्षक भर्ती के मुद्दे पर मंत्री ने नहीं दिया जवाब। परिषदीय स्कूलों में लंबे समय से शिक्षक भर्ती न आने की वजह से बीएड, डीएलएड, टीईटी पास कर चुके अभ्यर्थियों में रोष है। राज्य मंत्री से शिक्षक भर्ती पर सवाल किए गए, लेकिन इन सवालों पर राज्य मंत्री ने चुप्पी साध ली, यानी उनके द्वारा इसके संदर्भ में कुछ भी स्टेटमेंट नहीं दिया गया कि सरकार क्या कर रही है या फिर अपना पक्ष नहीं रखा कि विभाग में इन बातों को लेकर के कुछ चर्चा भी हो रही है अथवा नहीं हो रही है। यानी कि अभी तक की वर्तमान स्थिति के हिसाब से ये चीज़ें निकल करके आ रही हैं कि ना तो बेसिक शिक्षा विभाग और ना ही सरकार प्राथमिक स्तर की शिक्षक भर्ती को लेकर के गंभीरता दिखा रहा है। वहीं उत्तर प्रदेश के उप मुख्यमंत्री जी के द्वारा दिनांक 5 सितंबर 2022 को यानी शिक्षक दिवस के अवसर पर एक ट्वीट करते हुए ये जानकारी दी गई थी, आप स्क्रीन पर देख पा रहे होंगे। उन्होंने उत्तर प्रदेश में बेहतर छात्र शिक्षक अनुपात का दावा किया था। उनके अनुसार 2013-14 में 26 छात्र पर एक शिक्षक हुआ करते थे और अब 2020-21 में 18 छात्र पर ही एक शिक्षक हैं, जबकि आरटीई का मानक प्राथमिक के लिए 30 छात्र पर एक शिक्षक का होना चाहिए और अपर प्राइमरी यानी उच्च प्राथमिक का 35 छात्रों पर एक शिक्षक होना चाहिए। और सरकार के द्वारा दावा ये किया जा रहा है कि इस समय 18 छात्र पर ही एक शिक्षक है, यानी कि अगर इन दावों में सच्चाई हुई तो टीचर की जितनी रिक्वायरमेंट है उससे डबल टीचर हो चुके हैं। क्या ये प्रैक्टिकली संभव है? पीएबी की रिपोर्ट ने जो डाटा प्रस्तुत किया था उसके हिसाब से तो लाखों पद खाली हैं उत्तर प्रदेश में। तो ये सब कुछ एक तरीके से डेटा को मैनिपुलेट किया जा रहा है या फिर डेटा को गलत तरीके से रिप्रेजेंट करने की कोशिश की जा रही है। अभी पीएबी की रिपोर्ट जो राज्य सरकार की मदद से केंद्र सरकार पब्लिश करता है उसके ही हिसाब से केंद्र सरकार का ये डेटा है कि उत्तर प्रदेश में लाखों पद खाली हैं परिषदीय प्राथमिक विद्यालयों में और उच्च प्राथमिक विद्यालयों में शिक्षकों के। अब आते हैं दूसरी बड़ी खबर पर। स्क्रीन पर आप एक आर्टिकल देख पा रहे होंगे, ईडब्ल्यूएस आरक्षण पर संविधान के मूल ढांचे का उल्लंघन तो नहीं, परखेगा सुप्रीम कोर्ट। जैसा कि आपको ज्ञात होगा, कि केंद्र सरकार ने ईडब्ल्यूएस यानी आर्थिक रूप से पिछड़े अभ्यर्थियों को 10 प्रतिशत आरक्षण का लाभ दिया था। उसी मामले को लेकर के ये मामला माननीय सुप्रीम कोर्ट में विचाराधीन है कि कहीं ये 10 प्रतिशत आरक्षण जो है जो स्वर्ण अभ्यर्थियों को दिया जाता है, कहीं ये संविधान का उल्लंघन तो नहीं है। तो यहाँ पर देख सकते हैं संविधान संविधान पीठ तेरह से करेगी नियमित सुनवाई। जल्दी से एक बार पूरे आर्टिकल को पढ़ लेते हैं। सुप्रीम कोर्ट ने शिक्षा और नौकरियों में सवर्ण गरीबों के लिए 10 प्रतिशत आरक्षण को चुनौती देने वाली याचिका की सुनवाई के लिए तीन विस्तृत मुद्दे बृहस्पतिवार को तय कर दिए। मुख्य न्यायाधीश जस्टिस यू यू ललित की अध्यक्षता वाली संविधान पीठ ने कहा कि अटॉर्नी जनरल के के वेणुगोपाल ने इस मामले में जो तीन मुख्य मुद्दे सुझाए हैं, वे याचिका में उठाए गए मुद्दों को व्यापक रूप से कवर करते हैं। पीठ में justice Dinesh Maheshwari, justice A S Ravindra Bhat, justice Bela M Trivedi और जस्टिस जे बी पारदीवाला भी शामिल हैं। संविधान पीठ 13 सितंबर से नियमित सुनवाई करेगी। क्या है मूल ढांचे की अवधारणा? तो यहाँ पर देख सकते हैं संविधान के मूल ढांचे की अवधारणा सुप्रीम कोर्ट ने केशवानंद भारती केस में 1973 में पेश की थी। इसके तहत यह कहा गया था कि संसद के पास संविधान के हर अंग को संशोधित करने का अधिकार नहीं है। कानून का शासन, शक्तियों का बंटवारा और न्यायिक स्वतंत्रता जैसे विषय संविधान के मूल ढांचे के अंग हैं। संसद इन्हें संशोधित नहीं कर सकता। चूंकि संसद से कानून पास करके सवर्ण अभ्यर्थियों को 10 प्रतिशत आरक्षण का लाभ दिया गया था, इसे ही चुनौती दिया गया है, क्योंकि इस प्रकार के एक मामले में उन्नीस सौ तिहत्तर में माननीय सुप्रीम कोर्ट ने फैसला दिया था कि सरकार के पास सभी मामलों में हस्तक्षेप करने का अधिकार नहीं होता है। तो यही किए गए हैं। और कौन से तीन मुद्दे तय किए गए हैं इसके बारे में एक बार देख लेते हैं। पहला मुद्दा यह तय किया गया है कि सुप्रीम कोर्ट तय करेगा कि क्या संविधान का 103वां संशोधन सरकार को आरक्षण समेत इस प्रकार के विशेषाधिकार देकर के संविधान के मूल ढांचे का उल्लंघन करता है अथवा नहीं। दूसरा ये मुद्दा है कि यह तय करेगा कि क्या यह संविधान संशोधन सरकार को निजी संस्थाओं में प्रवेश के बारे में विशेष अधिकार देकर संविधान के मूल ढांचे का उल्लंघन करता है अथवा नहीं। और जो तीसरा मुद्दा बनाया गया है वह यह है कि क्या एस ई बी सी और O B C S T S S C को ई डब्ल्यू एस आरक्षण के दायरे से बाहर रख करके एक सौ तीनवां संशोधन संविधान संशोधन के मूल ढांचे का उल्लंघन कर रहा है या नहीं। तो ये बहुत महत्वपूर्ण मुद्दा है और इस मुद्दे से एक तरीके से अब ये तय होगा कि भविष्य में जो ई डब्ल्यू एस से आरक्षित लाभ दिया जा रहा है वो मिलेगा अथवा नहीं, क्योंकि ये पूरी तरीके से संविधान का जो मूल ढांचा है उसको ही आधार बनाते हुए इनके स्वर्ण अभ्यर्थियों के आरक्षण को चैलेंज किया गया है माननीय सुप्रीम कोर्ट में, और दिनांक 13 सितंबर 2022 से लगातार इस मामले पर सुनवाई होने जा रही है। इस वीडियो को देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। भगवान करे आपका दिन शुभ हो।